Hello dear students, so today we are going to read chapter 14 Maps and Directions. Directions. It is important to know the four main directions while trying to locate a place. The four main directions are east, west, north and south. जब भी हमें कोई लोकेशन को लोकेट करना होता है मतलब कोई लोकेशन सर्च करनी होती है तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारी फोर मेन डायरेक्शंस कौन सी हैं। The four main directions are east, west, north and south. A compass help us to know these directions with the help of a needle. ठीक है, एक कंपास होता है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि हमें इन डायरेक्शंस के बारे में गाइड करता है और वो एक नीडल की हेल्प से हमें बताता है कि कौन ये हम कौन सी नॉर्थ में चल रहे हैं। ठीक है, the needle always point to the north. जो नीडल है वो हमेशा नॉर्थ की तरफ ही पॉइंट करता है कंपास के अंदर। ठीक है, Sketch. A sketch is a rough drawing of a place. It usually has important landmarks. एक स्केच क्या एक रफ ड्राइंग है। अगर हमें किसी भी प्लेस का कोई आइडिया देना है किसी को तो हम क्या करते हैं, रफ ड्राइंग करके उसको बता देते हैं कि ठीक है, यहाँ पे जाके यहाँ पे लेफ़्ट में एक शॉप है, शॉप के लेफ़्ट में एक टेंपल है, टेंपल के राइट में एक स्ट्रीट जा रही है। ठीक है, ऐसे हम थोड़ा सा ड्रॉ कर देते हैं एक पेपर के ऊपर और उसको तो किसी सामने वाले को जिसने अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंचना है वहाँ उसको ईज़िली गाइड कर सकते हैं कि ये लोकेशन कहाँ पे है। ठीक है, it is usually has important landmarks. एक रफ स्केच के अंदर अंदर हम लैंडमार्क्स को भी ड्रॉ कर सकते हैं। A landmark is sometime something that we can see clearly and recognize easily, like a hospital, school और पार्क। लैंडमार्क क्या है यहाँ पे? Landmark is something that we can clearly and recognize easily. एक लैंडमार्क एक ऐसी चीज़ होती है जिससे हम किसी भी प्लेस को ईज़िली लोकेट कर लेते हो या फिर उसको ईज़िली रिकग्नाइज़ कर लेते हैं। जैसे कि अगर मैं कहीं पे रह रही हूँ, अगर मैं किसी ग, मेरा घर किसी भी टावर के पास है या किसी टेंपल के पास है, तो मैं किसी को भी ईज़िली बता सकती हूँ कि शिव मंदिर है, जो शिव टेंपल है, वहाँ पे आप आके आ, मेरे घर के पास आ जाओगे, वहाँ पे आप आ जाओ और मुझे कॉल कर लो। तो वो शक्ति नगर में शिव टेंपल है, वहाँ पे आ जाओ। ठीक है, मैंने किसी को बोल दिया, ठीक है, वो शक्ति नगर ईज़िली लोकेट कर लेगा, उसको पता है शक्ति नगर का है, शक्ति नगर में शिव टेंपल का है। ठीक है, तो वो वहाँ पे आके मुझे कॉल करेगा तो मैं उसको ईज़िली अपने घर तक लेके आ सकती हूँ। ठीक है, तो इस तरह से जो शिव टेम्पल है वो हमारा क्या है, हमारा लैंडमार्क है। ठीक है, तो आपके घर के आसपास भी बहुत सारे ऐसे लैंडमार्क होंगे, जैसे कोई टावर हो सकता है, कोई स्कूल लैंडमार्क हो सकता है, कोई शॉपिंग कॉम्प्लेक्स लैंडमार्क हो सकता है। ठीक है।
Uh, next, um, it help us to know where we are and reach our destination. Landmark हमें कहीं अपने डेस्टिनेशन में पहुंचने में हमारी हेल्प करता है। डेस्टिनेशन यहाँ पे क्या है, मतलब हमने जहाँ पे भी जाना है उस जगह पे पहुँचने में हमारी हेल्प करता है, ठीक है। Next is plan. A plan is a sketch of a place made by viewing it from the top. एक प्लान क्या होता है, एक प्लान एक प्लान भी एक स्केच होता है किसी भी ऐसे प्लेस का जहाँ पे हमने जाना होता है। अगर हम ऊपर से देखें तो उसे आइडिया लग जाता है कि कौन सी जगह कहाँ पे है। It make it easy for us to locate houses. Map से हमें ईजिली हमें पता लग जाता है कि कौन सा घर कहाँ पे है, ठीक है, कौन सी बिल्डिंग कहाँ पे है या फिर कौन से एरिए में है, ठीक है। Next is map. A map is a drawing or a diagram of a particular place. It can be of a country, city, town or the entire world. It shows detail of places and is always drawn on a flat surface. The top of the map shows north. ठीक है, एक मैप क्या होता है, एक ड्राइंग है और या फिर एक डायग्राम है किसी भी पर्टिकुलर प्लेस का। जैसे कि अगर हमें आ, इंडिया पहुंचना है तो वो इंडिया का एक डायग्राम या फिर इंडिया का एक ड्राइंग बना देते हैं, ठीक है, एक पेपर के ऊपर, उसको क्या बोलते हैं, मैप बोलते हैं। उस, उस वो किसी भी कंट्री का भी हो सकता है, सिटी का भी हो सकता है, टाउन का या फिर पूरे वर्ल्ड का भी मैप बन सकता है। ज़रूरी नहीं है कि वो इंडिया है, हमारी इंडिया कंट्री का ही मैप बनेगा, नहीं। हमें अगर पूरे वर्ल्ड का मैप बनाना है, मतलब हमें पूरे वर्ल्ड का मैप चाहिए तो वो भी हम ईज़िली अवेलेबल हो सकता है और उसके हेल्प से हम कहीं पे भी, कहीं पे भी आ सकते हैं, जा सकते हैं, ठीक है। It shows detail of places and is always drawn on a flat surface. ये हमें डिफरेंट काइंड के प्लेसेस को के बारे में बताता है। ज़रूरी नहीं है कि हमें किसी प्लेस की लोकेशन ही बता रहा है, उस पर उस उन प्लेसेस पे क्या क्या चीज़ें होती हैं ये उन उसके बारे में बताता है। मतलब अगर हमारा मद्रास में या फिर हमारा चेन्नई में बारिश ज़्यादा है तो वो ये भी बता देगा चेन्नई में इस जगह पे मैप के ऊपर ड्रॉ कर देगा, इन इन जगहों पे पूरे मैप में, ठीक है, इन इन जगहों पे बारिश ज़्यादा होती है, ठीक है, इन इन जगहों में हमारी आ, कौन सी ट्रांसपोर्ट चल रही है, ठीक है, और ऐसे ही मतलब वो हर हर तरह की डिटेल मैप हमें प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। और ये हमेशा फ्लैट सरफेस के ऊपर बनाते हैं, ड्रॉ करते हैं मैप को, ठीक है, क्योंकि एक पेपर क्या है, एक फ्लैट सरफेस है ना। The top of the map shows north, जो सबसे ऊपर मैप का सबसे ऊपरी एरिया होता है, जैसे हम पिक्चर में देख रहे हैं, सबसे ऊपर एरिया होता है वो वो क्या शो करता है, वो नॉर्थ शो करता है, ठीक है। साइड में उसके साइड में वेस्ट और ईस्ट होते हैं बोथ साइड में, और नीचे की तरफ क्या होता है, साउथ होता है। So this was our chapter. Thank you and have a nice day.